हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं उमा और आपका स्वागत है मेरी किचन में। आज हम बनाने जा रहे हैं व्रत के लिए फ्रेंच फ्राइज़। इसे हम व्रत के लिए बना रहे हैं, इसलिए हम इसमें कोई किसी तरह का मैदा, अरारोट या फिर चावल का आटा नहीं यूज़ करेंगे। और आप देख सकते हैं कि ये कितने क्रिस्पी और कितने क्रंची बने हुए हैं। बस 10 मिनट में बन के तैयार हो जाते हैं। व्रत में आप इसे आसानी से बना के खा सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं कितने क्रिस्पी बने हुए हैं ये। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं व्रत की फ्रेंच फ्राइज़ के लिए। तो यहाँ पे मैंने यहाँ पे मैंने चार मीडियम साइज़ के ये सॉरी बड़े साइज़ के आलू ले लिए हैं, जो ये होली के सीज़न से पहले इस तरह के बड़े-बड़े आलू आते हैं ना, वो ले लेने हैं। उसे अच्छे से धो के छील लेना है। उसके बाद क्या करेंगे, एक अगर बड़ा आलू है तो हम उसके इस तरह से लंबाई में चार टुकड़े कर लेंगे। उसके बाद इस तरह से इसके फिंगर्स कट कर लेंगे, जिस तरह से फ्रेंच फ्राइज़ की कटिंग हुई हुई होती है। इसके लिए हमें अलग से कोई कटर या फिर चॉपर लेने की ज़रूरत नहीं है। आसानी से इस तरह से फ्रेंच फ्राइज़ जो है आसानी से आप घर में कट कर सकते हैं। यहाँ देखिए मैंने किस तरह से इसको फिंगर्स में काट लिया है। सारे को इसी तरह से कट कर लेंगे। अगर आलू स्मॉल साइज़ का है तो आप इसको तीन ही पीसेस करें। ध्यान रहे कि आप इसको बहुत ज़्यादा पतला नहीं काटें, क्योंकि ये फ्राई होने के बाद ना श्रिंक हो जाती हैं, तो इसलिए आप इसको थोड़ा-थोड़ा मोटा ही रखें तो ज़्यादा अच्छा है। अब आप इसे अच्छे से धो लें। अगर आप इसे धोना नहीं चाहते हैं तो आप इसको थर्टी मिनट्स के लिए पानी में भिगा के रख सकते हैं, या फिर चार से पाँच बार इसको अच्छे से धो लें जब तक कि ये बहुत अच्छे से साफ़ ना हो जाए। तो यहाँ पे मैंने इसे अच्छे से धो लिया है और यहाँ पे देखिए बिल्कुल क्लियर पानी है, बिल्कुल भी ब्लर पानी नहीं है इसमें। अब हम इसे छान लेंगे। इससे क्या होगा कि सारा जो एक्स्ट्रा पानी है ना इसका ये निकल जाएगा। आप चाहें तो इसी तरह से छन्नी पे इसको 10 मिनट के लिए पंखे की हवा में भी रख सकते हैं। आजकल का मौसम थोड़ा गर्म है, ये इसी तरह से भी सूख जाती है। लेकिन अगर आपको थोड़ी जल्दी है और आप इसे फटाफट सुखाना चाहते हैं, मतलब कि आप 10 मिनट वेट नहीं करना चाहते हैं, तो आप क्या करें, इसको इस तरह से एक टॉवल पे डाल लें और इसको सुखा लें। देखिए मैं इसको इस तरह से टॉवल पे डाल लेती हूँ और इसको अच्छे से पैट ड्राई करके सुखा लेंगे। टॉवल से इसको हल्के हाथों से रगड़ते हुए हम इस तरह से सुखा लेंगे। ये देखिए इससे क्या होगा कि आलूओं के ऊपर जो पानी लगा हुआ है ना, मतलब जो एक्स्ट्रा मॉइस्चर है ना इसका, वो निकल जाएगा। बस हमें इसका वो ही निकालना है, क्योंकि जो हमने आलू लिए हैं ना इसमें वैसे भी मॉइस्चर कम होता है। अब हमने इसे फ्राई कर लेना है। तो फ्राई करने के लिए तेल का क्या करना है, हमें इसमें मीडियम गरम तेल लेना है। तेल को बिल्कुल भी बॉइलिंग हॉट नहीं लेना है। मीडियम गरम तेल में हम इसे डाल देंगे। यहाँ पे देखिए जैसे हमने आलू डाले हैं, और आलूओं को हमें क्या करना है कि बहुत सारे डाल देने हैं एक बार में। जैसे आप देख सकते हैं वीडियो में मैंने कितने सारे आलू एक बार में डाल दिए हैं। इससे क्या होता है कि टेम्परेचर जो है वो चारों तरफ एक बराबर रहता है। मीडियम ऑयल है और यहाँ पे मैंने फ्लेम को भी अभी लो टू मीडियम कर रखा है। आप देख सकते हैं कितने छोटे-छोटे बुलबुले अभी इसमें आ रहे हैं। हमें इसे इसी तरह से चार से पाँच मिनट तक लो टू मीडियम फ्लेम पे ही अभी फ्राई करना है। हाई फ्लेम पे अभी फ्राई हमें इसे नहीं करना है। जब लो टू मीडियम पे करते करते इसमें अपने आप ही ये तेज़ तेज़ बबल्स आने शुरू हो जाएंगे।
आप देख सकते हैं तीन से चार मिनट हुए हैं और ये जो बबल्स हैं या ये बुलबुले, ये कितने तेज़ तेज़ हमारा जो ऑयल है वो उबलने लग गया है। अभी फ्लेम को मैंने मीडियम ही कर रखा है, मीडियम फ्लेम पे ही अपने आप इस तरह से उबलने लग जाएगा। एकदम से हाई फ्लेम पे हमें इसे नहीं डालना है। तो जब तीन से चार मिनट हम इसको मीडियम फ्लेम पे फ्राई कर लेंगे ना, उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे देखिए हमें आलूओं को अभी सिर्फ इस तरह से फिफ्टी परसेंट तक ही गलाना है। फ्लेम को अभी हमें मीडियम ही रखना है, हाई फ्लेम पे अभी इसे नहीं गलाना है। मीडियम फ्लेम पे धीरे धीरे ही ये अच्छे से गल जाएंगे। और यहाँ पे देखिए जो बबल्स हैं ना, ये भी आने धीरे धीरे बंद हो जाएंगे। जब ये थोड़ा फ्राई हो जाएगा ना, तब बबल्स आने थोड़े थोड़े कम हो जाएंगे। तो यहाँ पे ये फिफ्टी परसेंट तक हमें इसे गलाना है। यहाँ देख सकते हैं आप कि ये थोड़े थोड़े गले गले दिखाई दे रहे हैं, मतलब थोड़े से सॉफ्ट हो गए हैं। बस इसी स्टेज पे हमें इसे अब यहाँ से निकाल लेना है, मतलब तेल में से अब हम इसे निकाल लेंगे। आप इसे किसी स्ट्रेनर पे निकालें, क्योंकि जो एक्स्ट्रा ऑयल होता है ना इसमें, उससे ये आराम से निकल जाएगा। अब हम इसे क्या करेंगे, इसी तरह से स्ट्रेनर पे रखे रहने देंगे, इससे इसका एक्स्ट्रा ऑयल भी निकल जाएगा और इसे ठंडा भी करना है। हमें इसे रूम टेम्परेचर तक बिल्कुल ठंडा करना है। मतलब जब ये जो हमारी हाफ फ्राइज़, मतलब फिफ्टी परसेंट जो फ्राइज़ हैं ये फ्राई की हुई, ये जब तक बिल्कुल रूम टेम्परेचर पे जितनी ठंडी नहीं हो जाती ना कि बिल्कुल आप हाथ लगाएं तो बिल्कुल ठंडी हो जाए, इसी स्टेज तक हमें इसे ठंडा करना है। अब यहाँ पे हमारी फ्रेंच फ्राइज़ ठंडी हो गई है, तो अब हम इसे क्या करेंगे, एक बार फ्लैश फ्राई करेंगे। इसके लिए मैंने तेल को एकदम बॉइलिंग हॉट कर लिया था, मतलब एकदम खौलता हुआ गर्म होता है ना, धुआंधार, उस तरह से इसे गर्म कर लेना है और फ्लेम को हाई रखना है। हाई फ्लेम पे आप इसको तीन से चार मिनट तक फ्राई कर लें। अगर फिर भी आपको लगता है ना हाई फ्लेम पे बहुत ज़्यादा तेल गर्म हो गया है और जो आलू हैं वो जल रहे हैं, तब आप फ्लेम को मीडियम कर सकते हैं। हाई फ्लेम पे ही इसको इस तरह से फ्राई कर लेना है। यहाँ पे देख सकते हैं आप दो से तीन मिनट के अंदर ही जो फ्रेंच फ्राइज़ पे बहुत अच्छा सा कलर आने लग जाता है और ये बहुत अच्छे से क्रिस्पी हो जाती हैं। ये रेसिपी दस मिनट में बनके तैयार हो जाती है। व्रत में इसे खा सकते हैं। नहीं इसमें कोई चावल का आटा, अरारोट या फिर मैदा इस पर नहीं कोट किया हुआ है, तब भी आप देख सकते हैं कि जो फ्रेंच फ्राइज़ है कितनी क्रिस्पी बन रही हैं। बस एक बैच को फ्राई होने में पहले हमने इसको तीन मिनट फ्राई किया है, दोबारा हमें इसे तीन से साढ़े तीन मिनट तक फ्राई कर लेना है ठंडा करने के बाद। और यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्रेंच फ्राइज़ एकदम अच्छे से ब्राउन हो गई हैं चारों तरफ से। आप चाहें तो ये बिल्कुल आपकी पसंद के ऊपर है कि आप इन्हें कैसा खाना चाहते हैं। आप इन्हें ज़्यादा ब्राउन करना चाहते हैं ज़्यादा ब्राउन कर लीजिए, अगर आप इन्हें कम ब्राउन रखना चाहते हैं तो आप इन्हें कम ब्राउन रख लीजिए। यहाँ पे देखिए इस स्टेज तक ये बिल्कुल अच्छी रहती हैं, बिल्कुल चारों तरफ से गोल्डन ब्राउन हो गई है। तब हम क्या करेंगे, इसे एक स्ट्रेनर पे निकाल लेंगे। देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आ गया है इस पर। बस इसी स्टेज तक हमें इसे फ्राई कर लेना है। ज़्यादा फ्राई करेंगे ना तो फिर एजेस जो होते हैं वो जलने लग जाते हैं। तो बस अब हम इसे स्ट्रेनर पे निकाल लेंगे और एक्स्ट्रा ऑयल को निकल जाने देंगे और इसे गर्मा-गर्म हम इसे सर्व कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं कितने क्रिस्पी बने हैं हमारे ये फ्रेंच फ्राइज़। तो चलिए जल्दी से इसे सर्व कर लेते हैं।
तो यहाँ पे मैंने फ्रेंच फ्राइज़ को सर्व कर लिया है। आप चाहें तो इसके ऊपर थोड़ा सा सेंधा नमक डाल के खा सकते हैं, या अगर आप व्रत में सेंधा नमक भी नहीं खा सकते हैं तो आप इसे प्लेन भी खा सकते हैं। ये प्लेन भी बहुत अच्छी लगती हैं। तो आप देख सकते हैं हमारी क्रिस्पी फ्रेंच फ्राइज़ फटाफट बन के रेडी हो गई है। तो आप भी जब आपका व्रत हो तो इस तरह से फ्रेंच फ्राइज़ बनाएँ और एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। ट्राई करने के बाद आपको रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताएँ। वीडियो पसंद आई हो तो please like and subscribe and share ज़रूर करें। Thank you.